नमस्कार, News4Nation में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ युवराज। रिकॉर्ड तोड़ कोरोना की रफ्तार अब ऐसी है कि बिहार में उसने एक नया परचम लहरा दिया है। बारह हज़ार सात सौ पंचानवे नए संक्रमित कल कोरोना के मिले हैं और लगातार इस आंकड़ों में इजाफा देखा जा रहा है। आपको बता दें कि पिछले सात दिनों के बाद Patna की स्थिति राहत देने वाली थी, जहां दो हज़ार से भी कम कोरोना संक्रमित मिले हैं। Patna में कल करीबन अठारह सौ से ज़्यादा कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जहां लगातार अस्पताल ऑक्सीजन और फिर दवाओं की किल्लत से जूझ रहे हैं और अस्पतालों के बाहर कई तरह की फफ्तियां लिख दी गई हैं कि अब वहां पर बेड्स अवेलेबल नहीं है, यानी कि मरीजों का एडमिशन भी अब नहीं किया जा सकता है। कई ऐसे मरीज हैं जो होम क्वारंटीन में हैं और फिर वहीं पे आइसोलेट होकर अपनी बीमारी का इलाज खुद से कर रहे हैं। अब यह बात चौंकाने वाली है कि अब गया में भी करीबन एक हज़ार से ज़्यादा कोरोना संक्रमित मिले हैं। आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं और बताते हैं कि बिहार के तमाम जिले किस प्रकार से कोरोना के कारण अपनी स्वास्थ्य के लचर व्यवस्था से जूझ रहे हैं। बिहार में एक दिन में सर्वाधिक बारह हज़ार सात सौ पंचानवे नए कोरोना संक्रमितों की पहचान की गई है, जबकि अड़सठ लोगों ने इस बीमारी से अपनी जान भी गंवा दी। गया जिले में पहली बार संक्रमितों का आंकड़ा एक हज़ार पार कर तेरह सौ चालीस पर पहुंच गया। वहीं Patna में अठारह सौ अड़तालीस नए संक्रमितों की पहचान की गई। वर्तमान में राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर सत्तासी हज़ार एक सौ चौवन हो गई है। पिछले चौबीस घंटे में एक लाख चार सौ इक्यानवे सैंपल की जांच की गई। राज्य में कोरोना संक्रमण की दर बारह दशमलव छः आठ फीसदी रही। एक दिन पूर्व मिले बारह हज़ार तीन सौ उनसठ नए संक्रमितों की तुलना में राज्य में चार सौ छत्तीस नए संक्रमित मिले हैं। यह रिकॉर्ड तोड़ है। इस प्रकार पिछले चौबीस घंटे में तीन दशमलव चार शून्य फीसदी की वृद्धि नए संक्रमितों में हुई है। Patna में सर्वाधिक अठारह सौ अड़तालीस नए कोरोना संक्रमित मिले। गया में तेरह सौ चालीस, भागलपुर में छः सौ इक्यासी, औरंगाबाद में छः सौ बयासी और बेगूसराय में पाँच सौ पच्चीस और सारण में सात सौ सात नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। कुल छह जिलों में पाँच सौ से अधिक नए कोरोना संक्रमितों की पहचान की गई है। आपको एक अपडेट दे दें तो अभी फ़िलहाल कोरोना के कारण कल अड़सठ लोगों की मौत स्वास्थ्य विभाग के अनुसार हुई है और फिलहाल संक्रमण दर राज्य में बारह दशमलव नौ पाँच फीसदी है। तो जैसा कि आपने देखा, बिहार के तमाम ज़िले अब कोरोना से जूझ रहे हैं और कल ही छह जिलों में पाँच सौ से भी अधिक कोरोना मरीज मिले हैं। यह पहला अवसर है जब Patna के बाद गया में एक हज़ार से ज़्यादा कोरोना संक्रमित पाए गए हैं और अब गया भी कोरोना से लगातार जूझ रहा है। राहत भरी खबर यह है कि कोरोना को हराने वाले लोग भी अब तमाम तरीकों से बढ़ रहे हैं, यानी कोरोना मरीज अब लगातार ठीक भी हो रहे हैं। आपको बता दें कि जिस प्रकार सरकार ने भी कल प्रमुख अखबारों में गाइडलाइंस निकाली थी कि कोरोना को लेकर किस तरह का बचाव वो कर सकते हैं, किस तरह से वो होम आइसोलेशन में रह के कोरोना को ठीक कर सकते हैं, उसको लेकर भी अब राज्य सरकार काफ़ी सचेत दिख रही है। तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।